हिमोगलोबिन खून में मौझूद वैप प्रोटीन है जो पूरे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम करता है हर शक्स के खून में एक निश्चत मात्रा में हिमोगलोबिन होना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसकी कमी से एनीमिया होने का खत्रा बढ़ जाता है लेकिन कि आप जानते हैं कि हिमोगलोबिन अगर शरीर में ज्यादा हो जाए तो यह नुकसान दायक भी होता है जियाँ इसके अधिक मात्रा स्वस्त शरीर के लिए हानिकारक है खून में हिमोगलोबिन का सही मात्रा में होना बहुत सरूरी होता है इसके ना होने से शरीर कई बिमारियों के चपेट में आ जाता है लेकिन इसके अधिकता भी शरीर के लिए नुकसान दायक है हिमोग्लोबिन के अधिक मात्रा होने पर खून पहले की तुलना में गाड़ा हो जाता है इसके कारण खून का प्रभाद हीमा हो जाता है शरीर में हिमोग्लोबिन का स्थर बढ़ने से थकान महसूस होने लगती है हिमोगलोबिन का स्थर दिमाग की शम्ता भी बहुत हद तक प्रभावित करता है और सोचने सवचने में दिक्कत आने लगती है हिमोगलोबिन के अधिक्ता होने पर खून का बहाव सही तरीके से नहीं हो पाता और दातों की जड़ों और मसूडों से खूनाने जैसी परिशानिया होने लगती है अगर लगातार हलका सिर्दर्द बना रहे तो इसका कारण हिमोगलोबिन का बढ़ना भी हो सकता है कई बार हिमोगलोबिन वरने से आँखों से धुनला दिखाई देने जैसी परिशानिया होने लगती है पेट में अचानक दर्थ होना या बाई तरफ तबाफ महसूस होना असेच महसूस होना पेट भरा हुआ लगना जैसे लक्षन भी इमोगलोबिन के अधिक्ता के कारण दिखाई दे सकते है डिबी लाइफ की रिपोर्ट